इससे ज्यादा तकलीफ दह कुछ नहीं हो सकता कि आपकी उम्र आपकी आँखों के सामने गुजरती चली जाए और आप अपनी मर्जी से ना जी सकें इनसान इस दुन्या के पीछे भाग रहा है कि जिसको जितना भी हासिल कर लो हमेशा लाहासिल ही लगती है ऐसा लगता है कि जैसे अभी थोड़ी है और थोड़ी है वाली बात कभी मुकमल नहीं होती इनसान परिशानियों की गिंती करने का माहिर है लेकिन नामतों का हिसाब करना भूल जाता है जिन्दगी की हर्ट होकर ये एहसास दिलाती है कि अल्लाग मेरा तेरे सिवा कोई नहीं यहां कोई अपने दुख से इतना दुखी नहीं होता जितना किसी के सुख से दुखी होता है मौत महद सांसों के बंध होने का नाम नहीं है लम्हों का हाथों से फिसल जाना भी मौत है और खाबों का आखों में मर जाना भी वक्त बदल देता है आदतें भी और खाहिशें भी हमारे जिन्दगियां अपने खात्मे का आगाज उसे दिन कर देती है जब हम उन चीजों पर खामोश हो जाते हैं जो हमारे लिए एहमियत रखती है खामोश चेहरों पर हजारों पहरे होते हैं हस्ती आखों में भी जाखों गहरे होते हैं यूं तो गलत नहीं चेहरों का तसवर भी मगर लोग वैसे भी नहीं जैसे नजर आते हैं कुछ दर्द, कुछ लोग, कुछ वादे ऐसे भी होते हैं जो इनसान को हमेशा के लिए खामुश कर देते हैं एक परवाही बताती है ख्याल कितना है वरना तराजू नहीं होता कोई रिष्टों में कोई इस दोर में वो आइने तक्सीम करे जिसमें बातिन भी नजर आता हो जाहिर की तरह जूरियां रह गुजर बनती चली जाती है वक्त इनसान के अंदर से गुजर जाता है जहालत गहरी नींद की तरह होती है जगाने वाले पर गुसा आता है बेहसी शर्त है जीने के लिए और हमको एहसास की बिमारी है ये माश्रा एक खुश अखलाक इनसान को तल्ख बना देने की खुबी रगता है मैं कुछ भी नहीं ना खुश ना गम जदा मैं बस बेजार हूँ इस दुन्या से यहां के लोगों से उनके रवाजों से तर्जूर बात किताबों से नहीं मिलते साल लगते हैं और साल भी आन जवानी की वक्त गुजर जाता है पर वक्त के हाथो अपनों से जो अजियत मिलती वक्त गुजर जाता है पर वक्त के हाथो अपनों से जो अजियत मिलती है वो कभी नहीं भूली जा सकती यह हाकिकत है कि हसास लोगों की तकरिबन सारी जिन्दगी आजमाईशों में ही गुजर जाती है वो शरारतें वो शोखियां मेरे एहदे तिफल के कह कहे कहीं खो गए मेरे रात दिन इसी बात का तू मनाल है